Hello friends and dear students, today we will discuss stability of conjugated dienes. और dienes का हम एक जनरल इंट्रोडक्शन देखेंगे इस video में, और उसके बाद फिर structure and stability of conjugated dienes देखेंगे, क्योंकि Conjugated dienes जो हैं वो डिफरेंट dienes के, के, की अपेक्षा ज़्यादा स्टेबल क्यों होती हैं। तो आइए सबसे पहले शुरू करते हैं कि dienes क्या होती हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, एल्कीन्स वो कंपाउंड्स होते हैं जिसमें डबल बॉन्ड या पाई बॉन्ड जो है वो होता है कार्बन और कार्बन के बीच में एक सिंगल पाई बॉन्ड हो, उसी को हम क्या कहते हैं, एल्कीन्स बोलते हैं। लेकिन अगर किसी ऐसी, कोई ऐसी एल्कीन हो जहां पर दो, अ, डबल बॉन्ड हो, दो जो है पाई बॉन्ड्स बने हों, तो उन्हीं को हम क्या कहेंगे, अ, dienes. और जो इनका नाम है वो दिया जाता है एज एल्केन डाइइन। तो जो एल्केन डाइइन मतलब कि एल्काडाइन, एल्केन जो होता है उसमें से एन ई हटा करके dienes जोड़ देते हैं, that is उसका नाम बन जाता है एल्केन डाइन। आप किसी भी, अ, क्या नाम है, अ, ऐसे कंपाउंड जहाँ पर दो डबल बॉन्ड्स हों उनका नाम बिल्कुल इसी तरीके से एल्काडाइन्स के नाम में बना सकते हैं। अगर हम लोग एल्काडाइन्स या dienes की बात करें तो ये तीन तरीके की होती हैं, क्योंकि जो डबल बॉन्ड की पोजीशन है उसके हिसाब से ये तीन प्रकार की हम लोग इनका क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो इसमें सबसे पहला क्लासिफिकेशन है वो है आइसोलेटेड या नॉन कंजुगेटेड डाइन। ठीक है, जो पहला क्लास है उसको हम कहते हैं आइसोलेटेड या नॉन कंजुगेटेड डाइन। जैसा कि यहाँ पे स्ट्रक्चर के रूप में भी आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर दो डबल बॉन्ड है वो एक से ज़्यादा सिंगल बॉन्ड से द्वारा सेपरेटेड है। देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन है यहाँ पर, जिसमें से पहले और दूसरे कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, दूसरे और तीसरे के बीच में सिंगल बॉन्ड, तीसरे और चौथे के बीच में सिंगल बॉन्ड और पांचवें में फिर डबल बॉन्ड है। ठीक है, तो एक से ज़्यादा संग-, अ, सिंगल बॉन्ड्स हैं दोनों डबल बॉन्ड के बीच में। If two double bonds are separated by more than one single bonds, then these are called as isolated या non-conjugated dienes. ठीक है, next second one is conjugated diene. Conjugated dienes में आप देख पा रहे हैं कि जो डबल बॉन्ड्स होते हैं वो केवल एक सिंगल बॉन्ड से सेपरेटेड होते हैं, यानी दो डबल बॉन्ड के बीच में एक सिंगल बॉन्ड, या आप इस तरीके से कह सकते हैं कि अल्टरनेट पोजीशन पे double bond and single bond जो है यहाँ पर होते हैं। तो इन्हीं को हम क्या कहेंगे, conjugated dienes. If two double bonds are separated by one single double bond, uh, sorry, one single bond, then it is known as conjugated dienes. Next आगे बढ़ते हैं, जो तीसरा टाइप है जहां पर एडजेसेंट कार्बन, यानी कि एक साथ जो दो कार्बन जुड़े हुए हैं उन दोनों कार्बन पे बस अल्टरनेट नंबर्स पे ना हो करके एक साथ डबल बॉन्ड्स लगे हों। जैसे ये और ये और ये, ये तीनों कार्बन क्या है, एक दूसरे के एडजेसेंट कार्बन है। इन दोनों एडजेसेंट कार्बन के, इन तीनों एडजेसेंट कार्बन पे डबल बॉन्ड यहाँ पर लगा हुआ है। तो अगर इस तरीके का कोई डाइन हो तो उसी को हम क्या कहेंगे, क्यूमुलेटेड dienes. ठीक है, उसको क्या कहेंगे, क्यूमुलेटेड dienes. जहां पर एडजेसेंट कार्बन पे डबल बॉन्ड्स लगे होते हैं उसको कहते हैं क्यूमुलेटेड dienes. आइए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं हमारे आज के टॉपिक की, that is stability of conjugated dienes. तो ये जो Conjugated dienes हैं ये आइसोलेटेड और क्यूमुलेटेड दोनों से ज़्यादा स्टेबल होते हैं। और ऐसा क्यों होता है, इसी को हमको देखना है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अगर जनरल बात में कहें कि Conjugated dienes में जैसा आपको दिख रहा है, ये डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाए अगर, तो इन दोनों के बीच में इन दोनों के बीच में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन सकते हैं। तो जहाँ पे जितने ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनते हैं उतना ज़्यादा वो स्टेबल होता है। ये अभी हम लोग आगे इसको देखते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इसके स्ट्रक्चर के बारे में। तो हम लोग एग्जाम्पल ले सकते हैं वन थ्री ब्यूटाडाइन का। वन थ्री ब्यूटाडाइन का जो एग्जाम्पल मैंने लिया है उसमें आप देख सकते हैं ब्यूटाडाइन है, यानी कि चार कार्बन की चेन है, और पहले और आपके तीसरे नंबरिंग आप करेंगे इसको अगर तो वन टू थ्री एंड फोर, तो पहले और तीसरे पे क्या आपको मिल रहा है डबल बॉन्ड, और दूसरे और तीसरे के बीच में सिंगल बॉन्ड है, यानी कि ये क्या है, एक डाइन है। और कौन सा डाइन है, Conjugated Diene है। तो वन थ्री ब्यूटाडाइन का एग्जाम्पल अगर आप लें तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जितने भी कार्बन हैं ये सारे के सारे क्या हैं, एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड हैं। एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, मैंने पहले वीडियो अपलोड कर रखा है, आप देख सकते हैं वहाँ पे। दूसरी चीज़, अगर मैंने एक चीज़ इसमें ट्रिक भी बताई थी आपको उस वीडियो में कि आप किसी भी कार्बन पे हाइब्रिडाइजेशन, अ, गिन सकते हैं विदाउट एनी नॉलेज। तो सिंपल हमको जितने भी सिंगल बॉन्ड या डबल बॉन्ड बना रहा है कार्बन, उसको सिंपली गिन लेना होता है। जैसे कि यहाँ पे एक डबल बॉन्ड है और दो एच के साथ सिंगल बॉन्ड्स हैं, तो इनको हम कैसे गिनेंगे, S P P, total S P two यहाँ पे भी है, सेम एस पी टू हाइब्रिडेशन यहाँ पे है, सेम एस पी टू हाइब्रिडेशन यहाँ पे है और सेम एस पी टू हाइब्रिडेशन यहाँ पे है, यानी जो चारों के चारों कार्बन है वो एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हैं। अब अगर हम इनका स्ट्रक्चर थोड़ा सा खोल कर देखें तो इस प्रकार से दिखता है कि ये जो कार्बन के S P two hybridise orbitals हैं वो कार्बन और कार्बन के बीच में आपस में ओवरलैप करके सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं, और ये जो कार्बन है उससे हाइड्रोजन के एस ऑर्बिटल के साथ जो है ओवरलैप करके भी सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं। तो कार्बन और कार्बन के बीच में S P two hybridise orbital जो है वो आपस में क्या कर रहे हैं, ओवरलैप कर रहे हैं और सिग्मा बॉन्ड बना रहे हैं, और हाइड्रोजन के साथ भी वे सिग्मा बॉन्ड बना रहे हैं, लेकिन यहाँ पर S P two hybridise orbital और हाइड्रोजन के एस ऑर्बिटल के बीच में क्या बन रहा है, सी एच बॉन्ड बन रहा है। तो सी सी और सी एच बॉन्ड दोनों किस प्रकार से बन रहा है वो सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब एक बात हमको और ध्यान देनी होगी, क्योंकि यहाँ पे सारे के सारे बॉन्ड जो है वो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन, अ, या एस पी टू हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की वजह से बन रहे हैं, तो ये सारा का सारा जो S P two hybridise orbitals है वो एक प्लेन में है। एक प्लेन का मतलब कि सब कुछ एक जितने भी कार्बन और हाइड्रोजन है वो एक तरीके से क्या है यहाँ पर, अ, अरेंज है। और अब दूसरी चीज़, अगर S P two hybridise orbital की वजह से जो भी बॉन्ड्स बन रहे हैं ये सब कुछ एक प्लेन में है, तो इस प्लेन के परपेंडिकुलर, प्लेन, प्लेन का परपेंडिकुलर का मतलब हो गया कि अगर हम मान लें कि सारे के सारे कार्बन और हाइड्रोजन जो है इस प्लेन पे लगे हुए हैं, तो ये जो आपका पी ऑर्बिटल्स है ये परपेंडिकुलर है ऊपर से नीचे की तरफ, ठीक है। तो ये जो परपेंडिकुलर है यानी कि नब्बे डिग्री का कोण बना रहा है हमारा पी ऑर्बिटल्स, सभी कार्बन के पास एक एक अनहाइब्रिडाइज्ड आपके पी ऑर्बिटल्स है, क्योंकि यहाँ पे एस पी टू हाइब्रिडाइज है, इसका मतलब पी ऑर्बिटल्स सारे के सारे क्या है, अनहाइब्रिडाइज्ड है। यह हाइब्रिडाइजेशन में आप जाकर के जरूर देखिएगा, हाइब्रिडेशन वीडियो, वीडियो में वहाँ पे आपको क्लियर होगा। तो अब ये कुछ इस प्रकार से ट्राइगोनल स्ट्रक्चर बना रहा है और इसकी वजह से जो ये पी ऑर्बिटल्स हैं ये भी आपस में क्या हो जाएंगे, यहाँ पर ओवरलैप होंगे, और इस ओवरलैपिंग की वजह से ये सारे के सारे एक साथ ओवरलैप हो सकते हैं क्योंकि सब पास आ गए हैं, और इस साइड टू साइड ओवरलैपिंग की वजह से इसको हम बोलेंगे डीलोकलाइज्ड पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का फॉर्मेशन करेंगे। ठीक सेम वैसा ही कुछ, अ, स्ट्रक्चर जो है आपको बेंजीन के अंदर भी क्या होता है, दिखाई देता है। ठीक है, तो क्या पहले हम ये समझ लें कि कार्बन के, कार्बन के साथ क्या बना रहा है, एस पी टू हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल्स हैं यहाँ पे। एस पी टू हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल जो है कार्बन और कार्बन के बीच में सिग्मा बॉन्ड, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में सिग्मा बॉन्ड बन रहा है, और सभी प्लेन कार्बन और कार्बन और कार्बन और हाइड्रोजन सभी एटम्स के प्लेन से परपेंडिकुलर हमारे पास सभी कार्बन के पास एक एक क्या है, पी ऑर्बिटल है। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं फिर अब क्या होगा। अगर आप इस तरीके से इसको कंसीडर करें तो अब ये बहुत ही क्लियर हो जाता है कि जितने भी पी ऑर्बिटल्स हैं वो आपस में ओवरलैप अब करेंगे। तो जो पी, जो सी वन और सी टू, अगर आप सी टू की एग्जांपल लें, सी टू का जो पी ऑर्बिटल है वो सी वन के साथ ओवरलैप करेगा और सी थ्री के साथ भी स्मॉल ओवरलैप करेगा। क्या करेगा, स्मॉल ओवरलैप। ठीक उसी तरीके से जो सी थ्री है हमारा वो सी टू के साथ स्मॉल ओवरलैप करेगा और सी फोर के साथ बढ़िया से ओवरलैप करेगा। तो इस वजह से जो एक दो तीन चार चारों कार्बन हैं, इन चारों कार्बन के पी ऑर्बिटल जो है वो एक दूसरे के साथ ओवरलैपिंग कर डालेंगे। ठीक है, और इस ओवरलैपिंग की वजह से आपको एक जो है सब, सब मिल गए, मिक्सिंग हो गई। अगर मिक्सिंग हो गई तो फोर पी ऑर्बिटल जो है आपस में ओवरलैप करेंगे और एक बड़ा पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का फॉर्मेशन करेंगे। This is pi molecular orbital. आप इस तरीके से इसको लिख सकते हैं। अगर मैं ये कहूँ कि चार घर हैं और आप आपके घर में जो छोटे बच्चे हैं वो they are the electrons, तो सभी घरों में अगर छोटे बच्चे उपलब्ध हैं और चा, चारों के चारों के घरों की छतें अगर जुड़ जाएं तो वो बच्चे, वो बच्चे किसी के भी घर जा सकते हैं वाया छत। तो सेम वही चीज़ हो रही है कि जब आपके, अ, जितने भी पी ऑर्बिटल्स हैं ये सारे के सारे ओवरलैप कर रहे हैं और इस ओवरलैपिंग की वजह से पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बन रहा है। So each pair of electrons, so जितने भी पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं सभी कार्बन्स के पास या सभी पी ऑर्बिटल्स में, वो अब अट्रैक्टेड हो सकते हैं ईच कार्बन से, कहीं पर भी जा सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा छत जोड़ दीजिए तो सब कहीं भी चले जाएंगे। और इस ओवरलैप ऑफ पी ऑर्बिटल्स की वजह से जो पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बन रहा है उसकी वजह से जितने भी पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि इस, इस बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करेंगे वो कहीं पर भी इस लार्ज एरिया में घूम सकते हैं। और इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स। इस डीलोकलाइजेशन होने की वजह से कुछ इस तरीके का एक स्ट्रक्चर बन रहा होगा जहां पर कार्बन और कार्बन के बीच में यानी कि सी टू और सी थ्री कार्बन के बीच में भी पार्शियल डबल बॉन्ड के तरीके का कुछ दिख रहा है, ठीक है। और इस वजह से जो डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स है वही रिस्पॉन्सिबल होता है हमारी स्टेबिलिटी ऑफ वन थ्री ब्यूटाडाइन के लिए। अभी हम इसके नेक्स्ट वीडियो में इसकी एक रिएक्शन देखेंगे, Electrophilic addition reaction. तो वहाँ पर जब आयंस बनेंगे तो आप जान रहे हैं जब ये आयंस बनेंगे तो ये जो पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ट्रांसफ़र हो सकते हैं इन दोनों कार्बन के बीच में, चाहे आप इस बॉन्ड को तोड़िए चाहे आप इस बॉन्ड को तोड़िए, जिसकी वजह से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे, एक से ज़्यादा फॉर्म्स बन सकते हैं। जैसे दो फॉर्म बनेंगे वहाँ पर, अगर दो फॉर्म बनेंगे यहाँ पे तो स्टेबिलिटी अपने आप क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। जितने ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर उतनी अच्छी स्टेबिलिटी। अगर आप बात करें, अगर हम इसके स्ट्रक्चर में एक, एक दो चीज़ों की और बात करें तो जो कार्बन और कार्बन के बीच में यहाँ पे सिंगल बॉन्ड बन रहा है वो नॉर्मल जो बॉन्ड होता है वन पॉइंट फाइव सेवन एंगस्ट्रम से उससे छोटा है, और जो कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है, नॉर्मल आइसोलेटेड डबल बॉन्ड जो होते हैं उससे जो है हमारा बॉन्ड ये बड़ा बना रहा है। इसका मतलब ये बेंडेड फॉर्म में है, ये थोड़ा सा बेंड हो रहा है ताकि जो पी ऑर्बिटल्स हैं उसमें ओवरलैपिंग हो और उस ओवरलैपिंग की वजह से ये बेंडिंग जो है यहाँ पर बन रही है। अगर हम इसको एक्सपेरिमेंटली भी देखें कि क्या जो बात हमने कही कि वन थ्री ब्यूटाडाइन या Conjugated Diene जो होती हैं वो ज़्यादा स्टेबल होती हैं than the non conjugated diene से, तो इसको हमने एक्सपेरिमेंटली समझ सकते हैं by the heat of hydrogenation. Hydrogenation वो रिएक्शन है जहाँ पर डबल बॉन्ड्स में हमको क्या डालना होता है, हाइड्रोजन जोड़ सकते हैं। तो ये रिएक्शन जो है सभी एल्कीन्स देती हैं, एडिशन रिएक्शंस देती हैं, हाइड्रोजन के साथ हाइड्रोजनेशन रिएक्शन देती हैं। तो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन जो होती है हमारी Conjugated dienes की, जैसे वन थ्री ब्यूटाडाइन की, वो करीब नॉन Conjugated Diene से चार किलो कैलोरी पर मोल के अनुसार कम होती है, ठीक है। जैसे कि अब एग्जांपल लें, heat of hydrogenation of one three butadiene जो है वो लगभग fifty seven point five kilo cool, sorry, kilo calorie पर मोल होता है, जबकि heat of hydrogenation of non conjugated जैसे कि, अ, वन फोर, अ, पेंटाडाइन जो है उसमें जो है लगभग sixty point six kilo calorie पर मोल होता है। तो अगर आप माइनस करें तो करीब चार किलो कैलोरी पर मोल का जो है डिफरेंस आता है। इससे ये पता चलता है कि हमारी वन थ्री ब्यूटाडाइन जो है वो या Conjugated dienes जो होती हैं वो ज़्यादा स्टेबल होती हैं than the non conjugated dienes थे। तो ये था structure and, uh, stability of stability का जो एक थ्योरी है कि क्यों स्टेबिलिटी इसकी ज़्यादा होगी वो, uh, ऑफ Conjugated dienes की। इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं इसको आंसर करने की कोशिश करूंगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।